Hello dear students, this is your SS ma'am. तो अगर आप neet की प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं तो डेफिनेटली हर बच्चे का ड्रीम होता है बायो में 360 में से 360 नंबर स्कोर करना, और तुम्हारे और तुम्हारे 360 नंबर के बीच में बैठी है एक छोटी सी दीवार, which is this class 11th की बायोलॉजी की NCERT की बुक और क्लास 12th biology NCERT की बुक। हो सकता है इसने आपको भी काफी ज्यादा परेशान कर रखा हो कि जितनी बार पढ़ो उतनी बार कुछ ना कुछ नया मिल जाता है, या जितनी बार पढ़ो कुछ याद ही नहीं रहता, diagrams की लेबलिंग वगैरह में प्रॉब्लम होती है, कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसी सारी प्रॉब्लम्स भी अगर आपको होती हैं तो बेटा टेंशन लेना बंद कर दो, मेरे पास में इसका बहुत बढ़िया सोल्यूशन है। मैं आप लोगों की SS Maam लेकर आ रही हूं आप लोगों के लिए NCERT महानिचोड़। एक सीरीज ला रहे हैं हम लोग जिसमें लाइव क्लासेस करेंगे और NCERT में हर चैप्टर को, NCERT के हर चैप्टर को लाइन बाय लाइन पढ़ने वाले हैं। मैं आप लोगों की हेल्प करूंगी कि पूरे NCERT के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स निकाल लेंगे, उन सबको डिटेल्ड एनालिसिस करके आप लोगों के दिमाग में फिट कर दूंगी और फाइनली जब आप लोग एग्जाम देंगे तो डेफिनेटली 360 में से 360 स्कोर कर पाएंगे। फिलहाल वो हम करेंगे आगे जाके। अभी बात करें तो मैं आप लोगों की हेल्प करना चाहूंगी कुछ ऐसी टिप्स और ट्रिक्स बता के जिससे आप लोगों की NCERT की रीडिंग एफिशिएंसी इंप्रूव हो जाए और आपके नंबर भी बढ़ने लग जाएं। क्या-क्या कर सकते हैं हम हमारी NCERT की रीडिंग को बढ़िया बनाने के लिए ताकि हमारे नंबर इंप्रूव कर जाएं। पहली बात तो आपको NCERT की मल्टीपल रीडिंग्स करनी है। बहुत बार बच्चे मेरे पास में आते हैं, मैम दो बार पढ़ लिया नहीं याद हो रहा, तीन बार पढ़ लिया, कुछ नहीं होगा। 10 टू 15 और 20 टाइम्स भी मैंने बच्चों को NCERT की रीडिंग करते हुए देखा है और तब जाकर भी कुछ ना कुछ नया वहां से मिल ही जाता है। तो मैं हमेशा बच्चों को सजेस्ट करती हूँ कि आपको मल्टीपल बार NCERT रीड करनी पड़ेगी और कैसे करनी पड़ेगी इसका भी एक परफेक्ट तरीका मैं आप लोगों को बता रही हूँ। लेट्स सपोज आज मेरी क्लास में मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस हुआ, पहली बार हमने वो चैप्टर में रेप्लिकेशन का प्रोसेस पढ़ा, अब हमें उस उसकी NCERT पढ़नी है। तो सबसे पहली रीडिंग जब आप करोगे तो क्लास नोट्स को NCERT के साथ में ओपन करके रखना। एक तरफ आपके क्लास नोट्स, एक तरफ आपकी NCERT. इससे फायदा क्या होगा, क्लास में बातें होती हैं, टीचर कुछ ना कुछ एडिशनल बात बोलता है, वो चीज दिमाग में रिटेन रहती है। उसी दिन शाम को आपने NCERT की फर्स्ट रीडिंग कर ली और साथ के साथ में नोट्स और इन सबको कंबाइन कर दिया तो आपके दिमाग में चीजें और ज्यादा अच्छे से बैठ जाएंगी। लेट्स सपोज मैंने क्लास में मशीनरी पढ़ाई, आपने बैठा है कि चलो आज हम NCERT को रीड कर रहे हैं तो क्या करेंगे, अच्छा main enzyme DNA dependent DNA polymerase है, अब अगर मैं पहले दिन ही पेपर, अ, पे, पेंसिल, पेन, हाईलाइटर चलाने लग गई तो एग्जाम तक आते आते पूरी NCERT कचरा हो जाएगी, तुम्हें कुछ दिखेगा ही नहीं। फर्स्ट रीडिंग पेंसिल से करो और ऐसे पॉइंट्स रख रख के। The main enzyme is referred to as DNA dependent DNA polymerase. अच्छा, अब इसमें काम की बात क्या थी कि DNA dependent DNA polymerase important है, है ना। तो अब हम क्या करेंगे, पेंसिल से ही इसको अंडरलाइन कर देंगे, डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज। ठीक है, अगली बात, चलो आगे रीड करना शुरू कर देते हैं। पेंसिल है मेरे हाथ में। These enzymes are highly efficient enzymes as they have to catalyze polymerization of a large number of nucleotides in a very short time. Okay, हम ऐसे रीड करते चले जाएँगे। आगे देखो, मैं पढ़ रही थी और पढ़ते पढ़ते मुझे क्या दिखा, E. coli has 4.6 into 10 की power 6 base pair. Humans whose diploid content is this. अच्छा, complete process of replication within 18 minutes, यानी कि 2000 बेस पेयर पर सेकेंड ये हो रहा है। जहां पे डेट्स आ जाएं, साइंटिस्ट का नाम आ जाए, डेटा आ जाए, इसको अंडरलाइन कर लीजिए। ये है मेरी फर्स्ट रीडिंग। ऐसे करते करते मैं पूरा रीड करती चली गई। अब हम आते हैं, ये सब काम आपको पेंसिल से करना है। अब हम आते हैं अगली बार। अगले दिन मैम ने पढ़ा दिया ट्रांसक्रिप्शन। अब हम ट्रांसक्रिप्शन तो पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले NCERT की क्विक रीडिंग कर लेंगे। पेंसिल थी, ठीक है, अब पेन उठा लो, चाहो तो हाईलाइटर उठा लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वापस से इन सारे पॉइंट्स को वही पढ़ना है, लेकिन इस बार काम बहुत जल्दी हो जाएगा। फर्स्ट रीडिंग में टाइम लगेगा, लेकिन सेकंड रीडिंग कंपैरेटिवली जल्दी होगी। आपको यहाँ पे सारी बात क्लियरली दिखने लग जाएंगे कि अच्छा हाँ, हमने कल भी तो पढ़ा था कि ये पॉलीमरेज को फास्ट भी होना पड़ेगा और catalyse high degree of accuracy भी होनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो म्यूटेशन आ जाएगा। जब आप NCERT की सेकंड रीडिंग करें तब एक प्रैक्टिस डेवलप करो क्वेश्चंस फॉर्मेशन की। सोचो कि इस लाइन से कैसे कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं और उस तरीके से अब क्वेश्चन बिल्डिंग अप्रोच से हम काम करेंगे कि रीड तो हमने कल बहुत सलीके से किया था, आज मैं देख रही हूं कि क्यों हाई डिग्री ऑफ एक्यूरेसी है, रीजन क्या आ जाएगा। असर्शन है कि मेरा DNA polymerase high degree of accuracy show करता है, रीजन क्योंकि कोई भी मिस्टेक हो गई तो म्यूटेशन आ जाएगा। ये काम आपको सेकेंड रीडिंग में करना है। फिर थर्ड रीडिंग हम कब कर सकते हैं? जब जब रिविजन आएगा। अब मेरी सब्सिक्वेंट रीडिंग्स हो जाएंगी कि मुझे किसी दिन इस चैप्टर का रिवीजन करना है, इस टॉपिक का रिवीजन करना है, टेस्ट में ये सिलेबस आ रहा है तो मुझे ये टॉपिक पढ़ना है। तो जितनी बार आएगा हम उतनी बार NCERT को रीड करेंगे, लेकिन हर बार मेरी रीडिंग एफिशिएंसी बढ़ जाएगी, मेरा टाइम कम लगेगा और मुझे चीज़ें और ज़्यादा क्लियर होती चली जाएंगी। एक और चीज़ जो मैं बच्चों को सजेस्ट करती हूँ कि जब आप सब्सिक्वेंट रीडिंग्स करा करें उस टाइम पे मार्किंग कर लिया करो। जैसे लेट सपोज मैं यहाँ पे बात करती हूँ deoxyribonucleotide triphosphate serves dual function.
दो फंक्शंस हैं इसके, पहला क्या है, एक्टिंग एज सबस्ट्रेट, यहां पर नंबर वन लिख दो। दूसरा है they provide energy for polymerization reaction, दूसरा पॉइंट यहां लिख दो। एक और बच्चों को सजेशंस देती हूं मैं कि हो सकता है आपने जब क्लास में पढ़ा तो कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे दी गई हो। लेट्स सपोज कुछ भी दे दिया इन्होंने, यहाँ पर डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट का स्ट्रक्चर बता दिया है क्लास में आपको, तो बेटा यहाँ पर उसका स्ट्रक्चर छोटा सा बना भी लो, यहां पर छोटा सा डायग्राम बना लो, ठीक है। अगर कुछ एडिशनल पॉइंट्स हैं तो उसे वहां से यहां ऐड कर दो। अच्छा, अगर यहां पर कोई ऐसी बात है जो नोट्स में छूट गई थी तो यहां से उठा के नोट्स में लिख दो। वैसे ऐसा होता नहीं है, कभी टीचर के नोट्स में कुछ चीज छूटती नहीं है, वो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट सफिशिएंट नोट्स होते हैं, बट स्टिल अगर कभी कुछ ह्यूमनली मिस्टेक हो गया, मिस आउट हो गया तो कंप्लीट कर लो। यानी कि यहां पर आपके नोट्स प्लस NCERT है, यहां पर भी आपके नोट्स प्लस NCERT हो जाएंगे। जब भी पढ़ोगे, जहां से भी पढ़ोगे, बेनिफिट मिलेगा। तो पहली चीज जो हमें करनी है वो है NCERT में मल्टीपल रीडिंग्स। देखो ये सारी बातें मैं आप लोगों को NCERT महानिचोड़ में भी बताने वाली हूं, वहां पर हम यही करने वाले हैं, तुम लोगों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे कि NCERT line by line कैसे रीड करें, उसका क्या मतलब हो सकता है। NCERT में बहुत छुपा रुस्तम किताब है, वो कहीं से कभी भी किसी भी चीज का कुछ भी मतलब निकल सकता है। तो हम क्या करेंगे, उन सारे मतलबों को डिकोड कर करके आप लोगों को बताएंगे। यहाँ पे मैं होंगी, प्रिंस सर होंगे, वसीम सर होंगे, it will help you a lot. खैर वापस से यहाँ पे आती हूँ, ट्रिक नंबर टू, क्या करना है आप लोगों को, कभी भी Diagrams, tables और ग्राफ्स को मिस नहीं करना है। NCERT में मौजूद हर डायग्राम को पढ़ना है, प्लस उसकी लेबलिंग भी पता होनी चाहिए। कभी-कभी ऐसा होता है कि पेपर में जो डायग्राम आता है उसमें क्लैरिटी इतनी नहीं होती, मतलब बहुत क्लियर नहीं होता, तो आपको लेबलिंग समझने में थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है। इसीलिए हमेशा NCERT की लेबल्स को पता करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ, ये NCERT का डायग्राम बना हुआ है, ठीक है। कौन-कौन से हाइपोगाइनस, एपीगाइनस और पेरीगाइनस फ्लावर्स हैं। हाइपोगाइनस फ्लावर, एपीगाइनस फ्लावर पहचानना फिर भी आसान है, पेरीगाइनस पहच-, पहचानने में कंफ्यूजन हो जाता है बच्चों को। ऐसे टाइम पे मैं क्या सजेस्ट करती हूँ, क्या किया करो, बहुत ही बकवास क्वालिटी का पेपर जिससे आर पार कुछ भी दिख जाए, या बटर पेपर, अगर खूब पैसा है तो बटर पेपर, नहीं तो कोई ऐसा खराब क्वालिटी का पेपर जिससे आर पार सब दिख जाए, उस पेपर को इस डायग्राम के ऊपर रखो तो मुझे डायग्राम के ट्रेसेस दिखने लग जाएंगे और ऐसे ड्रॉ कर दो। अच्छा ओके, ये मेरी ओवरी बन गई है, ठीक है, अच्छा यहां से निकल रहे हैं मेरे एंथर, अच्छा ये पेटल निकली, ये सेपल्स है, ठीक है, ये इसी लेवल पर है, ओके, इसीलिए ये पेरीगाइनस फ्लावर हो जाएगा।
जब आप ऐसे करेंगे तो आपकी लेबलिंग्स इंप्रूव होंगी, आपको डायग्राम और अच्छे से याद रहेगा। ड्राइंग अच्छी है, डायग्राम बनाने का मन करता है, बना के करो। नहीं है, बनाने का मन नहीं करता है, ड्राइंग समझ में नहीं आती है, ये जुगाड़ करो, पर काम करो ऐसे। अच्छा ये बाहर का रीजन है, ओके ये कैप्सूल हो जाएगा, फाइन। अच्छा ये पेल्विस रीजन निकल रहा है, अच्छा यहाँ पर मेरे रीनल कॉलम्स मुझे देखने को मिल रहे हैं, मेड्यूलरी पिरामिड्स देखने को मिल रहे हैं, लाइक दैट। प्रॉपरली आपको सारी लेबलिंग्स पता होनी चाहिए। अगली बात, कभी-कभी क्वेश्चन बेस्ड चीजें, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन भी आते हैं। जैसे लेट्स सपोज ये पीसीटी मैंने बना दिया, तो इसमें कौन सी चीज रीएब्जॉर्ब हो गई, वो दूर जाता एरो है, कौन सी चीज सेक्रीट हुई, वो इसके अंदर आता हुआ एरो है। तो ऐसे ऐसे पॉइंट से भी क्वेश्चंस बनते हैं। तो आपको डायग्राम, उनकी लेबलिंग सब याद होनी चाहिए। क्या इतने से काम हो जाएगा? नहीं, अभी नहीं होगा। एक और चीज करनी है। यहां पर एग्जाम्पल देती हूं, यहां पर इसके नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखा है R O P, codes for the protein involved in the replication of plasmid. ये बात थ्योरी में कहीं नहीं है, लेकिन डायग्राम के नीचे डिस्क्रिप्शन में है और इससे क्वेश्चन आता है। इससे क्वेश्चन आ रखा है कि आरओपी किसको कोड करता है। तो डायग्राम पढ़ना है, उसकी लेबलिंग समझनी है और नीचे भी देखना है। डन। यही सारी बातें हम लोग महानिचोड़ में भी आप लोगों को बताने वाले हैं, आप लोगों की हेल्प करने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं। टेबल्स जो दे रखी हैं उसको मिस नहीं करना है बेटा, वहां से क्वेश्चन आता है। जैसे for example breathing and exchange of gases की ये टेबल से तो पता नहीं कितनी बार क्वेश्चन आया है। सिमिलरली बायोमोलिक्यूल्स की, मेटाबोलाइट्स की अगर मैं बात कर लूं, या फिर एवरेज कॉम्पोजिशन, बेटा इस टेबल को तो मैं पता नहीं क्या ही बोलूं, कहां कहां इसका क्वेश्चन नहीं आया होगा। पहले ए आई पी एम टी में, फिर neet में, जिपमर के पेपर में, स्टेट पी एम टीज में, एम्स में, सब में सबसे मैंने यहाँ पे क्वेश्चन देखे हैं। तो सीक्वेंस पूछ लेंगे, परसेंटेज पूछ लेंगे, each and everything very very important. Do not miss any diagram, any table और एनी ग्राफ। अगेन एंजाइम्स का ये वाला graph very important. Actually each and everything is very important. आप किसी भी चीज को मिस आउट नहीं कर सकते हैं। तो ठीक है भाई, क्या हो गया? NCERT की रीडिंग्स करो, मल्टीपल रीडिंग्स करो, प्रॉपर उनके नोट्स बनाओ, उनको प्रॉपरली हाईलाइट करो, डायग्राम्स, उनकी लेबलिंग, उनके नीचे का डिस्क्रिप्शन, ग्राफ्स, टेबल सब पढ़ लो। NCERT कंप्लीट हो गई? नहीं हुई, आपको समरी भी पढ़नी पड़ेगी। कुछ कुछ चैप्टर्स की समरी में ऐसी बातें दे रखी हैं जो थ्योरी में कहीं नहीं दे रखी।
ये है cell cycle and cell division की NCERT का समरी। यहाँ पर एक बात लिखी है, G two phase is the period of cytoplasmic growth. पूरे थ्योरी में कहीं नहीं लिखा, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन आया है, तो you can not skip, you can not skip summary. Chapter की समरी भी स्किप नहीं करनी है। इवन NCERT महानिचोड़ में हम लोग इसकी समरीज पर भी फोकस करेंगे, ठीक है। NCERT पढ़ ली, डायग्राम्स देख लिए, ग्राफ देख ली, टेबल देख ली, समरी देख ली, NCERT खत्म नहीं। एक्सरसाइज भी जरूरी है, एक्सरसाइज के क्वेश्चंस भी जरूरी हैं। लेट्स सपोज मैंने लिए लिया सेल वाला चैप्टर, और इस सेल वाले चैप्टर में ये मैच द फॉलोइंग बेटा सीधा सीधा पीवाईक्यू है, आ चुका है कुछ प्रिमिटिव एग्जाम्स में। हाँ ठीक है, स्टेट पीएमटी सब बंद हो चुके हैं, लेकिन क्वेश्चन तो आया ना, इसको कुछ मॉडिफाई करके आने की पॉसिबिलिटी तो है ना। हर चैप्टर में दस बीस क्वेश्चन ही तो होते हैं, देख लो एक बार, उनको भी गो थ्रू कर लो। क्वेश्चंस के एक्सरसाइज भी, चैप्टर के एक्सरसाइज के क्वेश्चंस भी आपको स्किप नहीं करने हैं। क्लियर? ठीक है, NCERT पढ़ ली, डायग्राम, ग्राफ, लेबलिंग्स, उनके डिस्क्रिप्शंस भी पढ़ लिए, समरी भी पढ़ ली, एक्सरसाइज भी पढ़ ली। फाइनली NCERT खत्म हुई? बिल्कुल नहीं। इंट्रोडक्शंस मिस नहीं करने हैं यूनिट्स के। ये लेट्स सपोज सेल वाला चैप्टर है, सेल वाली यूनिट है, यानी कि यूनिट थर्ड ऑफ क्लास इलेवेंथ। ये लीजिए, यहीं पर बातें लिखी हुई हैं कि cell theory emphasised on the unity underlying the diversity of forms. भाई यहाँ से क्वेश्चन आ गया, क्या कर दोगे? Cell theory created a sense of mystery, cell theory तो वहाँ पे है, लेकिन यहाँ से क्वेश्चंस घुमाए फिराए जा सकते हैं, ये भी मिस नहीं करना है। और क्या मिस नहीं करना है? साइंटिस्ट का नाम। हर यूनिट के शुरुआत में साइंटिस्ट का डिस्क्रिप्शन दे रखा है। जैसे लेट्स सपोज क्लास इलेवेंथ की unit three, unit, uh, cell the unit of life वाले में रामचंद्रन प्लॉट के बारे में पूछा गया है। ये एम्स का पीवाईक्यू है कि रामचंद्रन प्लॉट किससे रिलेटेड था? ये अल्फा हेलिक्स और बीटा स्ट्रक्चर से रिलेटेड था। कोलेजन के बारे में काम हुआ था इसके ऊपर। तो इसीलिए बेटा NCERT में मौजूद किसी भी एस्पेक्ट को मिस नहीं करना है, और यही सारी बातें हम लोग आप लोगों को NCERT महानिचोड़ में भी बताने वाले हैं। फाइनली समअप करते हैं, क्या क्या करना है। NCERT बार बार पढ़नी है, मल्टीपल रीडिंग्स होनी चाहिए उसकी, डायग्राम्स को नहीं भूलेंगे, ग्राफ्स को नहीं भूलेंगे, टेबल्स को नहीं भूलेंगे, डायग्राम्स की लेबलिंग, इन सब के दिए हुए डिस्क्रिप्शंस को नहीं भूलेंगे, समरी भी हर चैप्टर की पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट चीजें अंडरलाइन करेंगे, क्वेश्चंस भी करेंगे, यूनिट्स का इंट्रोडक्शन भी करेंगे, और तब जाके मेरी NCERT की फाइनली कंप्लीट रीडिंग होगी।
Am I very clear to students? Very clear to you students? Done. चलिए आज का ये वीडियो खत्म करते हैं। अब हम लोग मिलेंगे हमारे NCERT महानिचोड़ के लाइव के अंदर। बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है आप लोगों को NCERT को किस तरीके से इंटरेस्टिंग फॉर्म में बनाएं ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा दिमाग में रिटेन हो जाए। See you there, till then thank you and have a very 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 happy learning students. बढ़िया स्वस्थ रहो, मस्त रहो, मन लगा के पढ़ते रहो। Thank you.